Hello friends, system maintenance के लेक्चर नंबर 21 में आपका स्वागत है। लेक्चर 21 में हम लोग डिस्कशन अभी कर रहे थे हार्ड डिस्क, सेकेंडरी स्टोरेज में हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क के स्ट्रक्चर के विषय में पिछले लेक्चर में हम लोगों ने समझा कि हार्ड डिस्क की माउंटिंग कैसे होगी, उसमें ट्रैक क्या है, सेक्टर क्या है, सिलेंडर क्या है, क्लस्टर क्या है और डेटा को कैसे स्टोर करते हैं। लेकिन हार्ड डिस्क को जब भी हम कंप्यूटर सिस्टम से जोड़ेंगे तो हमको जोड़ने के लिए कुछ ना कुछ सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की ज़रूरत होगी। और कंप्यूटर सिस्टम के अगर हम बात करें, मान लेते हैं दो इंडिपेंडेंट यूनिट हैं हमारे कंप्यूटर में। सबसे पहला यूनिट आप मान लें कि हमारे पास सीपीयू है जो डेटा की प्रोसेसिंग करता है। इस सीपीयू को हम हार्ड डिस्क से जोड़ना चाह रहे हैं, ये हमारा हार्ड डिस्क है। तो क्या सीपीयू डायरेक्ट हार्ड डिस्क को एक्सेस कर सकता है? एक बात तो हमें अब स्पष्ट पता है कि दोनों में जो मेजर डिफरेंस है वो है स्पीड ऑफ ऑपरेशन। इसकी स्पीड और इसके स्पीड को अगर हम तुलना करें तो ये दोनों में बहुत अंतर है। आप ये मान सकते हैं कि इन दोनों की स्पीड को अगर हम नॉर्मल कोई एग्जांपल देखें तो हम बोल सकते हैं कि ये स्पीड, इसकी इतनी अधिक स्पीड है जैसे एरोप्लेन की स्पीड, और इसकी स्पीड एरोप्लेन और साइकिल के स्पीड की तुलना आप करें तो क्या दोनों को एक साथ डायरेक्ट जोड़ा जा सकता है? दोनों के बीच डेटा ट्रांसफ़र किया जा सकता है? दो अलग-अलग मीडियम हो और दोनों की स्पीड में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो तो वहाँ पर तो डायरेक्ट डेटा ट्रांसफ़र करने का मतलब है सुसाइडल इफेक्ट। ये यहाँ पर वेरी स्लो डिवाइस है, उसके डेटा को डायरेक्ट आप सीपीयू में देंगे जो गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड पर काम कर रहा है और ये इनका काम 100 मेगाहर्ट्ज़ पर है। तो आप सोचिए कि सुसाइडल अटेम्प्ट आप कर रहे हैं, डायरेक्ट तो आप जोड़ नहीं सकते। तो यहाँ पर जो जोड़ने का व्यवस्था है उसी को हम बोल रहे हैं इंटरफेसिंग। मतलब दो हाई स्पीड के डिवाइस को जब भी जोड़ना होगा तो बीच में एक इंटरमीडिएट डिवाइस हम लगाएंगे और इस सीपीयू से इसको हम जोड़ेंगे और इस डिवाइस से इसको जोड़ेंगे और ये हमारा है कंट्रोलर।
यही है इंटरफेसिंग डिवाइस। आप अब समझ गए होंगे कि इंटरफेसिंग डिवाइस की क्या आवश्यकता है। विदाउट इंटरफेसिंग डिवाइस तो हार्डवेयर को, मतलब दो हार्डवेयर को जिनकी स्पीड में बहुत ज़्यादा अंतर हो, आप डायरेक्ट केबल से लिंक नहीं कर सकते। तो ये जो इंटरफेसिंग डिवाइस है, इस डिवाइस में क्या-क्या होंगे? तो देखिए इंटरफेसिंग डिवाइस दो तरह के होंगे, एक हार्डवेयर और दूसरा सॉफ्टवेयर इंटरफेसिंग। अब देखिए इंटरफेसिंग में क्या है, interface is the logical connection of two independent unit. अब लॉजिकल कनेक्शन है एक तरह से आप सोच लें। अब लॉजिकल कनेक्शन में कुछ फिजिकल डिवाइस की भी ज़रूरत पड़ेगी, कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की भी ज़रूरत पड़ेगी, और ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इनको भी कंट्रोल करेगा, इनको भी कंट्रोल करेगा। दोनों के बीच इनके पास बफर स्टॉक होगा, बोलेंगे कि आप हाई स्पीड में यहाँ डेटा रख दीजिए, फिर हम इस डेटा को हार्ड डिस्क में ट्रांसफ़र कर देंगे। हार्ड डिस्क से आपको ज़रूरत है तो हम ला करके देंगे। तो इसलिए हार्ड, हार्ड डिस्क को ऑपरेट करने के लिए स्पेशल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट की ज़रूरत होगी और उनको हम बोल रहे हैं हार्डवेयर इंटरफेस। देखिए हार्डवेयर इंटरफेस में क्या होगा, कंट्रोलर कार्ड होगा, ये जो कंट्रोलर कार्ड है, डेटा केबल, इनके बीच, इनके बीच में डेटा केबल की ज़रूरत होगी, और कनेक्टिंग पॉइंट कनेक्टर होगा जिसके थ्रू कोई कनेक्टिंग पॉइंट हम बनाएंगे जिसके थ्रू हम हार्ड डिस्क को कनेक्ट करेंगे। तो ये हार्डवेयर डिवाइस के लेवल पर इंटरफेसिंग की बात हुई, लेकिन केवल हार्डवेयर से जोड़ देने के लिए ज़रूरत से काम नहीं होगा, हमें एक सॉफ्टवेयर इंटरफेसिंग के लिए स्पेशल सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है, डिफरेंट सॉफ्टवेयर कंपोनेंट चाहिए। इसमें अब डिवाइस ड्राइवर की बात है, स्टेपर मोटर को कैसे कंट्रोल करना है, स्पिंडल मोटर को कैसे कंट्रोल करना है, जो एक निश्चित कांस्टेंट स्पीड पर डिस्क को घुमाते रहे, स्टेप बाय स्टेप हम according to requirement, according to program कैसे step by step read write head को आगे पीछे मूव करें, ये सारा कंट्रोल इसी कंट्रोलर से होगा और साथ में डेटा का मूवमेंट भी होगा। इसको हैंडल करने में हम आप जानते हैं कि हार्ड डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम का भी रोल होता है, डिवाइस ड्राइवर का भी रोल होता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बहुत सारे कंपोनेंट्स और डिवाइस ड्राइवर मिलके सॉफ्टवेयर कंपोनेंट इंटरफेस होते हैं जो इसको मैनेज करने के लिए बनाए जाते हैं। मतलब किसी हार्ड डिस्क को अगर आप कंप्यूटर में लगा देते हैं तो आप सीधे केबल जोड़ करके उसे डायरेक्ट डेटा ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए आपको कंट्रोलर की ज़रूरत पड़ेगी, हार्डवेयर इंटरफेस की ज़रूरत होगी और सॉफ्टवेयर इंटरफेस की ज़रूरत होगी। मोटे तौर पर ये दो पॉइंट आपके दिमाग में होने चाहिए कि जब भी हम हार्ड डिस्क को अटैच करेंगे अपने कंप्यूटर में, चाहे वो सीपीयू में डेटा ट्रांसफ़र करना हो, मेमोरी में डेटा ट्रांसफ़र करना हो, इंटरफेस की ज़रूरत होगी। और ये दोनों ही तरह के इंटरफेस से काम हमारा बनेगा, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंटरफेस। अब देखिए हार्ड डिस्क जो डिज़ाइन है, तो वो किसी भी कंपनी के द्वारा बनाया गया और डिज़ाइन में तो कोई विशेष अंतर नहीं होगा। और उसके अंदर डिस्क होंगे, राइट हेड होंगे, उनके पास अपनी असेंबली इंटर इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोलर होगा, ये सारे चीज़ तो हर हार्ड डिस्क में होंगे। लेकिन according to the interface design to connect the hardware, हम डिफरेंट टाइप के हार्ड डिस्क की बात करते हैं। टाइप ऑफ इंटरफेस के आधार पर हम अलग-अलग हार्ड डिस्क की बात करते हैं। S T five zero six oblique four one two, E S D I सबसे पहला ये हार्ड डिस्क है। ये उस ज़माने का हार्ड डिस्क है जब हम extended technology personal computer eight zero eight eight based computer का इस्तेमाल करते थे। उस समय हार्ड डिस्क का size five M B, ten M B, twenty M B का आता था। आज तो आप हम कल्पना भी नहीं कर सकते एम बी का हार्ड डिस्क का क्या मतलब है। आज तो हमारे पास sixty four G B, thirty two G B के पेन ड्राइव आ रहे हैं, लेकिन आज आ रहे हैं। उस ज़माने में पेन ड्राइव का तो कल्पना भी नहीं कर सकते हम। हमारे लिए हार्ड डिस्क ही एक बहुत बड़ी बात थी। उस, उस ज़माने में सिर्फ हम फ्लॉपी डिस्क से ऑपरेटिंग सिस्टम को बूट करते थे अपने कंप्यूटर को। उसके लिए स्पेशल ड्राइव होता था, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव। उस ड्राइव में हम कंपो सी डी, उसमें ड्राइव के अंदर फ्लॉपी डिस्क में ऑपरेटिंग सिस्टम होता था। सबसे पहला डिस्क उसको लगा करके कंप्यूटर को ऑन किया जाता, तब उससे कंप्यूटर ऑन होता था। तो उस ज़माने में हार्ड डिस्क फाइव एम बी भी बहुत था, क्योंकि वो हमारा डॉस उस समय भी आज भी 64 किलोबाइट पर काम करता है। तो 64 किलोबाइट में काम करने वाला वन एम बी पूरा मेमोरी एक्सेसिंग कैपेसिटी होती थी सीपीयू की। उस समय पाँच एम बी का हार्ड डिस्क, पाँच एम बी, दस एम बी, बीस एम बी बहुत अधिक स्पेस होता था। ये अलग बात है कि आज के डेट में उसका कोई महत्व नहीं है। तो सबसे पहला हमारा हार्ड डिस्क था five zero six oblique four one two. उसके बाद extended enhanced small device interface हमने बनाया और हार्ड डिस्क की साइज छोटी हो गई, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को हमने अटैच किया और ये नया इंटरफेस के साथ हार्ड डिस्क आया। हार्ड डिस्क को एक्चुअल पॉपुलैरिटी हमको मिली advance technology P C eighty, advance technology personal computer में हमने I D integrated drive electronics का इस्तेमाल किया और इसमें अलग-अलग हार्ड डिस्क के इंटरफेस हमने बनाए। A T A I D sixteen bit, X T जो पुराने बैकवर्ड कंपेटिबिलिटी के लिए एक्स टी मशीन के लिए भी हमने बनाया एक्स टी I D, वहाँ एट बिट में ट्रांसफ़र होता था और ए टी ए में सिक्सटीन बिट। और micro channel architecture M C I D sixteen bit में, माइक्रो चैनल तो कंप्लीट हार्डवेयर इनकम्पैटिबल मशीन था, कंपेटिबिलिटी की बात ही नहीं होती थी। तो एम सी ए आर्किटेक्चर के एम सी I D बनाया गया और ए टी ए या एक्स टी I D हमने आईएसए या EISA architecture based advance computer के लिए बनाया। उसके बाद थोड़ा सा और उसी में डेवलपमेंट किया E I D E I D enhanced और एक्सटेंडेड को। आप इन्हांस्ड I D बोल दें, एक्सटेंडेड I D बोल दें, दोनों एक ही चीज़ है। तो इसका इस्तेमाल हम करते थे। अब इनके इंटरफेस में होता क्या था कि ये दोनों इंटरफेस में एक बात होती थी कि जो केबल हम लगाते थे, इस केबल में एक साथ में दो डिवाइस को आप अटैच कर सकते थे। इधर हम अपना सीपीयू में जोड़ते थे। सीपीयू में जोड़ने का मतलब तो कुछ बनता नहीं, हम बोल सकते हैं मदरबोर्ड से अटैच करते थे। आ इधर आईडी वन और आईडी टू का कॉन्सेप्ट था, या इसको प्राइमरी बोला जाता था और इसको सेकेंडरी। प्राइमरी आईडी और सेकेंडरी आईडी मतलब एक आईडी केबल से दो हार्ड डिस्क को आप कनेक्ट कर सकते थे। और हार्ड डिस्क ही नहीं, इसी केबल से आप सी डी रोम भी जोड़ते थे, सी डी राइटर भी जोड़ते थे। मतलब एक सी डी ड्राइव एक हार्ड डिस्क हम जनरली जोड़ लेते थे अपने कंप्यूटर में। और हर मदरबोर्ड में इस तरह के दो कनेक्टर होते थे जिसे हम चार डिवाइस को अटैच कर सकते थे। अब उसमें जब दो का हम प्रोविज़न रखा तो वहाँ पर दोनों ही पॉइंट जो हमने बनाए, यहाँ भी मदरबोर्ड हमने बनाया, यहाँ से भी केबल ले लिया। अब देखिए हमारे पास तो चार डिवाइस हो गए, I D one, I D two. तो इनका रिप्रेजेंटेशन कैसे हुआ, हम फर्स्ट को बोल दे मास्टर, और इसको बोले स्लेव। अब ये मास्टर का वन, मास्टर टू, मास्टर का वन, मास्टर का टू, मतलब मास्टर का प्राइमरी ड्राइव, मास्टर का सेकेंडरी ड्राइव, स्लेव का प्राइमरी और स्लेव का सेकेंडरी। और यहाँ तक कि जब हम हार्ड डिस्क बनाते थे तो उस हार्ड डिस्क में आज भी प्रोविज़न होता है कि आप जिस जगह पर हार्डवेयर का कनेक्शन कर रहे हैं उसके आधार पर उसमें सेटिंग करने का प्रोविज़न होता था, जो हार्डवेयर इंजीनियर करते थे कि आप जिस भी पोजीशन पर लगाएंगे, अगर मास्टर बनाना है तो मास्टर में सेट कीजिए, स्लेव बनाना है, स्लेव में अटैचमेंट करना है तो स्लेव बना लीजिए। एक ही हार्ड डिस्क मास्टर के जगह पर भी लग सकता था, स्लेव के जगह पर भी लग सकता था। अब तो ऑटो फीचर आ गया है, तमाम ऑटोमेटिक वो डिटेक्ट कर लेता है कि हमको किस जगह पर लगाया गया है और किस पोजीशन पर हमें काम करना है, ताकि उस पोर्ट के हिसाब से उनकी एक अलग आई इंटरप्ट नंबर जनरेट हो सके और उसी इंटरप्ट के आधार पर उनमें कम्युनिकेशन संभव हो सके। तो इस तरह से हम कनेक्ट करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी के आधार पर। लेकिन यहाँ पर कोई प्रोविज़न ऐसा नहीं था कि मदरबोर्ड से जो केबल हमारा निकलेगा उसमें तीसरा कोई डिवाइस आप जोड़ सकते थे। तब एक नई टेक्नोलॉजी आई जिसको हम बोलते हैं एसकेजी।
SCSI S C S I small computer system interface device है और इसको जनरली प्रोनाउंस किया जाता था S C A double Z Y SCSI. और ये इतना पावरफुल डिवाइस था कि इसमें कनेक्शन जो हम दो की बात करते हैं वो अप टू एट डिवाइस को आप कनेक्ट कर सकते थे। मतलब एक ही हमारा कनेक्टिंग इंटरफेस जो था वो इतना पावरफुल था, इसका कंट्रोलर इतना पावरफुल था कि एक ही साथ आठ डिफरेंट डिवाइस को ये जोड़ने का क्षमता रखता है। तो आज के डेट में सबसे पावरफुल इंटरफेस जो है वो एस्कजी का है। एस्कजी में अलग अलग आठ हार्ड डिस्क भी आप जोड़ सकते हैं। अब आप कहेंगे कि आज की डेट में वन टेराबाइट है तो आठ डिवाइस की क्या ज़रूरत है? तो पर्सनल कंप्यूटर के का ये लॉजिक नहीं है। हार्ड डिस्क तो हम पर्सनल कंप्यूटर में लगा के देखते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि जो सर्वर बनेगा कंप्यूटर का, अगर सर्वर डिज़ाइन कर रहे हैं तो वहाँ पर एक हार्ड डिस्क से तो काम चलेगा नहीं। अभी तक कोई ऐसा हार्ड डिस्क नहीं बना है जो बोल दे कि वन थाउजेंड टेराबाइट स्पेस हम मैनेज करेंगे। वन या टू टेराबाइट की ही अगर बात करें तो हम सिक्सटीन टेराबाइट तक एक्सटेंड कर सकते हैं with the help of SCSI interface. तो ये इंटरफेस है जो hard different different hard disk को मदर पॉइंट के बोर्ड के एक ही पॉइंट से, एक ही कनेक्टिंग पॉइंट से अलग अलग डिवाइस को सपोर्ट करने का क्षमता रखते हैं। स्वाभाविक है कि इनकी भी अलग आइडेंटिटी होगी, इनकी भी एड्रेसिंग होगी कि कनेक्टिंग पोर्ट पर तीन डिजिट तो हमको इन डिवाइस के आइडेंटिफिकेशन में लगाना होगा, zero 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 two one one one, तब जाके आठ डिवाइस को आप अलग अलग एक्सेस कर पाएंगे। तो इनके केबल जो ये बनाए जाएंगे, केबल भी सेपरेट होंगे, डिफरेंट होंगे। इन सारे इंटरफेस के लिए इंटरफेसिंग केबल जो बनाए गए हैं वो बिल्कुल सेपरेट हैं, एक दूसरे के साथ अटैच आप नहीं कर सकते। और अब तो आप जानते हैं कि एक नया इंटरफेस केबल यूएसबी केबल अब आ गया है, आप उसके थ्रू भी जोड़ सकते हैं। बिल्कुल नया इंटरफेस डेवलप कर लिया गया है जिसको हम लोग बोलते हैं सीरियल। अब सीरियल या पैरेलल एटीए का जो कॉन्सेप्ट है, तो ये सारे इंटरफेस जो हैं वो पैरेलल इंटरफेस की तरह काम करते थे। अब इसी तरह ये आईडी ही है, अब इसको बोलते हैं सीरियल।
ATA. Serial ATA में हम आप देखेंगे कि एक सिंपल सा केबल, जैसे यूएसबी केबल जो बाहर से हम लोग देखते हैं कि एक ही केबल से आप प्रिंटर जोड़ लीजिए, कैमरा जोड़ लीजिए, आप चाहें तो उसी से स्कैनर जोड़ा जा सकता है, उसी से और भी दूसरे डिवाइस जोड़े जा सकते हैं। कीबोर्ड, माउस भी अब सीरियल पोर्ट, यूएसबी पोर्ट से जोड़े जाते हैं। ठीक उसी तरह हार्ड डिस्क के लिए सीरियल एटीए पोर्ट आता है और अब जो जितने भी डिवाइस जोड़े जा रहे हैं मदरबोर्ड पर वो सीरियल एटीए, इसको शॉर्ट में एस ए टी ए साटा भी बोल, बोलते हैं हम। तो साटा केबल के थ्रू हम आसानी से अपने डेस्कटॉप में या लैपटॉप में हम इसी साटा केबल के थ्रू कनेक्ट करते हैं अपने हार्ड डिस्क को। बहुत ही सिंपल सा डिवाइस है, बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा केबल की ज़रूरत अब नहीं पड़ती है। और सीरियल एटीए डिवाइस से यूएसबी की तरह आसानी से हम अपने डिवाइस को कनेक्ट करते हैं। मतलब सीधा है कि हार्ड डिस्क बहुत अलग-अलग इंटरफेस के बनाए लिए बन, डिजाइन किए गए हार्डवेयर लेवल पर, और इस हार्डवेयर लेवल के अलग-अलग इंटरफेस का अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, अलग-अलग लॉजिक है, अलग-अलग तरीका है। आप किसी इंटरफेस को एक दूसरे से एक्सचेंज नहीं कर सकते हैं। जिस तरह की इंटरफेसिंग का प्रोविज़न आपके मदरबोर्ड पर दिया गया hard disk, hard disk connect करने के लिए, आप उसी तरह के केबल का, उसी तरह के डिवाइस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा अगर हम कहें कि अब ज़्यादातर जो मदरबोर्ड आ रहे हैं उसमें साटा केबल का प्रोविज़न है, तो आप पैरेलल एटीए जो हार्ड डिस्क अगर जोड़ना चाहें तो मुश्किल होगी। कुछ पुराने मदरबोर्ड ऐसे हैं जिसमें पैरेलल एटीए का ही आईडीई कनेक्टर है, तो उसमें साटा का प्रोविज़न नहीं है, तो सीरियल एटीए डिवाइस आप कैसे उसमें जोड़ लेंगे। तो जिस तरह का इंटरफेस हमारे मदरबोर्ड के द्वारा सपोर्ट किया जाएगा, उसी तरह के केबल, उसी तरह के हार्ड ड्राइव को भी आप मदरबोर्ड से अटैच कर पाएंगे। आप अपने मन से कोई भी डिज़ाइन में मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते। तो जब भी हार्ड डिस्क को कनेक्ट करना हो तो आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारा पैरेलल इंटरफेस केबल कौन सा है, हमारे मदरबोर्ड का में किस तरह के केबल को सपोर्ट किया जाता है, हमारे पास हार्ड डिस्क किस टाइप का है और उस हार्ड डिस्क, उस टाइप के हार्ड डिस्क का सपोर्ट हमारे मदरबोर्ड में अवेलेबल है या नहीं है, तो उस पर्टिकुलर टाइप के केबल के साथ आप हार्ड डिस्क को अटैच कर सकते हैं। अदरवाइज आप अपने से कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते कंप्यूटर में। तो इस बात को ध्यान में रखेंगे। और ये बेसिक जो इंटरफेसिंग का टेक्निक है, इस तरह से अलग-अलग हार्ड डिस्क अलग-अलग इंटरफेसिंग केबल के साथ उपलब्ध है। हार्डवेयर लेवल की अभी हम बात करें, हम सॉफ्टवेयर की बात अभी नहीं कर रहे हैं। सॉफ्टवेयर तो ऑपरेटिंग सिस्टम में आप लोगों ने पढ़ा होगा और हर ऑपरेटिंग सिस्टम में डिवाइस ड्राइवर के साथ आईडी कंट्रोलर का भी कोडिंग की जाती है, वो उन्हीं के थ्रू ऑटोमेटिक। चूँकि हार्ड डिस्क आज के डेट में हमारे कंप्यूटर का कंसोल पार्ट है, तो कंसोल पार्ट होने के कारण आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सारा सपोर्ट ऑटोमेटिकली आपके मदरबोर्ड पर, आपके हार्ड डिस्क पर जो नए नए बाजार बनाए जा रहे हैं उन सब में दिया गया है, उसमें अलग से आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।